Hello and welcome dear students, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 6 का हिंदी बुक है, Ch 8 है और इस चैप्टर का नाम है Arjun Ka Moh Bhang. यह चैप्टर महाभारत से लिया गया है। महाभारत का युद्ध करने कौरव और पांडव दोनों रणभूमि में आमने सामने जब खड़े हो गए थे, अर्जुन ने कौरवों पर नजर डाली तो देखा सभी अपने भाई बंधु और गुरुजन हैं। वह मोह माया के जाल में फंस गया और युद्ध करने से साफ इनकार कर दिया। तब श्री कृष्ण काल चक्र को रोककर उसे समझाते हैं। उसी समय उनके मुख से जो अनमोल वचन निकलता है वही दुनिया को भगवत गीता के रूप में प्राप्त हुआ। कहते हैं कि दुनिया के सभी समस्याओं का समाधान भगवत गीता में मिल जाता है। तो आइए हम लोग इस चैप्टर को पढ़कर देखते हैं। कुरुक्षेत्र के मैदान में कौरवों और पांडवों की सेनाएं युद्ध के लिए आमने सामने खड़ी है। यहाँ पे एक प्ले के रूप में दिया हुआ है, नाटक के रूप में दिया हुआ है। आमने सामने खड़ी है दोनों सेना। पांडवों की सेना में अर्जुन, भीम और धृष्टकेतु आदि वीर हैं। कौरवों की सेना में भीष्म, द्रोणाचार्य, कर्ण, अश्वत्थामा, जयद्रथ आदि वीर हैं। भीष्म पितामह शंख ध्वनि करते हैं। उसी समय अर्जुन का रथ आता हुआ दिखाई देता है। रथ के सारथी श्री कृष्ण हैं। दोनों सेना आमने सामने खड़ी है और कई वीर दोनों में हैं। और वहाँ जब युद्ध हुआ करता था तो पहले शंख ध्वनि होती थी, उसके बाद कोई युद्ध कर सकता था। उस समय कोई भी चीज़ एक नियम से चलता था और उस नियम को कोई भी तोड़ता नहीं था। उसी समय अर्जुन का रथ आता है। जैसे ही शंख ध्वनि होती है अर्जुन का रथ आता है और उसके सारथी जो हैं स्वयं श्री कृष्ण हैं। उसके बाद क्या होता है, अर्जुन बोल रहा है, बंधु मेरे रथ को दोनों सेनाओं के बीच में ले चलिए, जिससे मैं देख सकूं कि मुझे किस किस से युद्ध करना है। अर्जुन की यह इच्छा हुई कि वो अपने विपक्ष के जो लोग हैं उसको देख सके कि आखिर वे कौन लोग हैं। श्री कृष्ण कह रहे हैं, जैसी तुम्हारी इच्छा, रथ को आगे बढ़ाकर। फिर रथ को आगे बढ़ा देते हैं। हे पार्थ, इस स्थान से तुम सभी वीरों को देख सकते हो। श्री कृष्ण बोल रहे हैं कि यहाँ से जितने भी वीर है वो सब तुमको दिखाई पड़ जाएंगे। वैसे स्थान पे उसको ले जाते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं इस तरह का ये है, आमने सामने सेना खड़ी है। यहाँ पे कौरव दल, यहाँ पे पांडव दल, इस तरह से है। यहाँ पे अर्जुन अपने शत्रु पक्ष की ओर देखता है, ध्यान से देखता है कि उधर कौन-कौन से व्यक्ति हैं। और देखने के बाद क्या बोल रहा है, अरे यह मैं क्या देख रहा हूँ, यहाँ तो पितामह भीष्म, गुरु द्रोण और मामा शल्य खड़े हैं। क्या इस युद्ध में विजय पाने के लिए मुझे अपने गुरुजनों और संबंधियों का ही वध करना होगा? इस तरह की उनके मन में ये विचार आ रहा है और इस बात को वे बोल भी रहे हैं कि जो विपक्ष में खड़े लोग हैं वो सभी मेरे सगे संबंधी हैं, गुरुजन हैं। क्या इस युद्ध को जीतने के लिए मुझे उनका वध करना पड़ेगा? इस तरह के विचार उनके मन में आ रहा है और वे श्री कृष्ण से बोल रहे हैं, क्या ऐसा करना पड़ेगा? तो श्री कृष्ण क्या बोल रहे हैं, प्रिय अर्जुन, यह युद्ध तुम अपनी इच्छा से नहीं लड़ रहे हो। दुर्योधन और उसके साथियों ने युद्ध के लिए तुम्हें विवश किया है। इस प्रकार के धर्म युद्ध में किसी प्रकार का मोह करना अच्छा नहीं होता। श्री कृष्ण उनको समझाते हुए कह रहे हैं कि यह एक धर्म युद्ध है, तुम अपनी इच्छा अनुसार से इसे नहीं लड़ रहे हो, तुम्हें तो विवश किया गया है। अगर तुम विवश नहीं होते तो उनके खिलाफ नहीं लड़ते। तो इस प्रकार के धर्म युद्ध में मोह करना अच्छा नहीं होता। अर्जुन बोल रहे हैं, सबसे पहले तो वो अपना धनुष बाण रख देते हैं, मन में वो ठान लेते हैं कि युद्ध तो करना नहीं है, क्योंकि जितने भी लोग हैं सभी अपने हैं। तो अर्जुन क्या बोल रहे हैं, हे कृष्ण, मैं यह युद्ध नहीं करूंगा, मैं अपने स्वजनों के वध के लिए गांडीव नहीं उठाऊंगा, मुझे ऐसी विजय नहीं चाहिए। अर्जुन, अर्जुन का जो धनुष था उसका नाम गांडीव था, उसका एक नाम दिया गया था। तो वह धनुष बाण रख देते हैं कि मैं किसी भी स्थिति में मैं युद्ध नहीं करूंगा, अपने स्वजनों को मतलब अपने ही व्यक्तियों को मैं नहीं मारूंगा, उनका वध नहीं करूंगा, मुझे इस प्रकार की कोई जीत नहीं चाहिए, मुझे उस पर विजय प्राप्त नहीं करना है। श्री कृष्ण क्या बोल रहे हैं, वीर अर्जुन, तुम यह कैसी कायरों किसी बात कर रहे हो, तुम्हें युद्ध स्थल में यह अज्ञान कैसे हुआ? श्री कृष्ण अर्जुन को बतला रहे हैं कि युद्ध भूमि में आने के बाद तुम अपना धनुष बाण नीचे रख रहे हो, ये कायरों सा अज्ञान तुम्हें कैसे हुआ? तुम उनके खिलाफ लड़ना नहीं चाहते हो, तुम्हारे खिलाफ वो लड़ने के लिए तैयार हैं, वो तुम्हें मारने के लिए तैयार हैं और तुम उन लोग पर दया दिखा रहे हो, ये तो कायरता है। हृदय की दुर्बलता त्याग कर युद्ध करो, श्री कृष्ण उसको समझाते हैं। अर्जुन आगे क्या बोल रहे हैं, भगवान मुझे युद्ध के लिए विवश न करें, अपने ही संबंधियों पर मैं किस प्रकार शस्त्र उठा सकूंगा, कि मैं अपने लोगों को कैसे मार सकूंगा, इसके लिए मुझे कृपया करके विवश न करें। श्री कृष्ण बतला रहे हैं कि यह वीरों का धर्म नहीं है अर्जुन, जो अधर्म पर चलते हैं उनका नाश करना ही वीरों का धर्म है। जो क्षत्रिय यह नहीं करता उसकी सर्वत्र निंदा होती है। आने वाली पीढ़ी कहेगी कि अर्जुन कायर था, उसने पाप को बढ़ावा दिया। श्री कृष्ण उसको समझाने के प्रयास कर रहे हैं। इस तरह का कदम उठाना, इस तरह का फैसला लेना ये वीरों का धर्म नहीं है। जो अधर्म पर चलते हैं, मतलब जो गलत काम करते हैं, उसका नाश करना, उसे मिटाना ही वीरों का कर्तव्य है, उसका धर्म है। जो क्षत्रिय ऐसा नहीं करता, मतलब क्षत्रिय जो लड़ने वाला होता है, जो क्षत्रिय ऐसा नहीं करता उसकी सर्वत्र निंदा होती है, लोग उसे उसका दुत्कार करते हैं और आने वाली पीढ़ी उसको कायर की संज्ञा देते हैं। उसे यह कहते हैं कि उसने पाप को बढ़ावा दिया। अगर उसी समय अधर्म के मार्ग पर चलने वालों को रोक दिया होता तो अधर्म बढ़ता नहीं, अधर्म का नाश हो जाता।
इस तरह से श्री कृष्ण अर्जुन को समझा रहे हैं। अर्जुन क्या बोल रहा है, यदि मैं हार गया तो क्या होगा भगवान? कि हो सकता है युद्ध में हार और जीत होती ही है, हो सकता है कि मैं हार जाऊं, अगर मैं हार गया तो क्या होगा? श्री कृष्ण समझा रहे हैं, वीर पुरुष हार जीत की चिंता नहीं करते, युद्ध करना उनका धर्म है, धर्म पालन में फिर चाहे हार हो या जीत, मतलब हार जीत की चिंता नहीं करनी चाहिए। धर्म के मार्ग पे जो चल रहे हैं वो इस तरह के परिणाम की चिंता नहीं करते। धर्म युद्ध है, धर्म के लिए लड़ते हैं, धर्म पालन के लिए, उसमें चाहे हार हो या जीत हो, उसे तो लड़ना ही पड़ता है। अर्जुन बोल रहे हैं, तो क्या बंधु बांधवों को मारने को भी आप कर्तव्य कहते हैं? इस तरह की सवाल जो है अर्जुन के मन में उठ रहा है कि अपने लोगों को मार दें, क्या यही कर्तव्य है? तो श्री कृष्ण बतला रहे हैं, अर्जुन मोह त्याग कर विवेक के साथ विचार करो। तुम बंधु बांधव किन्हें कहते हो? शकुनी का छल, दुर्योधन का लाक्षागृह, द्रौपदी का अपमान, शांति संदेश के समय मेरा अपमान, क्या यह तुम सब भूल जाओगे? बतला रहे हैं कि जिसे तुम बंधु बांधव अपना व्यक्ति समझते हो, अपना आदमी समझते हो, जिसे तुम मित्र समझते हो, उन्होंने कई बार तुम्हारे साथ छल किया है। दुर्योधन ने तुम्हें लाक्षागृह में मारने का प्रयास किया, द्रौपदी का अपमान किया, और जब मैं शांति संदेश लेकर गया था तो यहाँ तक कि उन लोगों ने मेरा भी अपमान किया। क्या यह सब तुम भूल जाओगे? फिर अर्जुन बोल रहे हैं, बंधुवर वह तो ठीक है, पर फिर भी अब जो है, अब उसके पास कहने के लिए शब्द नहीं है। फिर आगे श्री कृष्ण समझा रहे हैं, अब संदेह करने का कोई स्थान नहीं है। मनुष्य की आत्मा अमर है। जिस प्रकार मनुष्य पुराने वस्त्र बदलकर नए वस्त्र धारण करता है, उसी प्रकार आत्मा भी एक शरीर त्याग कर दूसरा शरीर धारण करती है। श्री कृष्ण अब बतला रहे हैं कि उसके अंदर जो आत्मा है वह मर नहीं सकता, उसे तुम मार नहीं सकते। आत्मा तो सिर्फ शरीर को बदलता है, एक शरीर से दूसरे शरीर का धारण करता है। जैसे कि मनुष्य पुराने वस्त्र त्याग कर नए वस्त्र का धारण करता है, उसी प्रकार से आत्मा एक शरीर से दूसरे शरीर को धारण करता है। तो फिर संदेह करने की क्या बात है, अपने धर्म का पालन करो। अर्जुन के मन में अभी भी दुविधा है और अर्जुन क्या बोल रहा है, किंतु जनार्दन, क्या यह अच्छा नहीं होगा कि युद्ध में इतना रक्तपात करने की अपेक्षा मैं संन्यास लेकर शांति का जीवन बिताऊं? इस तरह की बातें अब उसके मन में आ रहा है कि युद्ध ना करके, क्योंकि युद्ध में तो रक्तपात होता ही है, हत्याएं होती है, इसीलिए वह बोल रहा है कि युद्ध में इतना रक्तपात न करके मैं एक संन्यास जीवन व्यतीत करूं तो क्या ये अच्छा नहीं होगा? तो श्री कृष्ण कह रहे हैं, तुम संन्यास का सही अर्थ नहीं जानते अर्जुन।
सच्चा सन्यासी वह है जो अपने कर्तव्य का सजग रहकर पालन करता है। मतलब उसका क्या कर्तव्य है उसको पालन करने वाला सच्चा सन्यासी है, न कि वो नहीं जो जंगलों पहाड़ों में जाकर छुप के बैठा हुआ है, अपने कर्तव्य से विमुख है, वो सन्यासी नहीं है। वह अपने कर्म के लिए किसी फल की इच्छा नहीं करता, ऐसा व्यक्ति ही ईश्वर को पा सकता है। सन्यासी दूसरों की भलाई के लिए कार्य करता है, उसका जो कर्तव्य होता है वह बिना फल की इच्छा किए बगैर वह अपने कर्तव्य का पालन करते रहता है, और जो इस तरह के काम करता है वह ही ईश्वर को प्राप्त कर सकता है। लेकिन आज के समय में मुझे ऐसा नहीं लगता, जितने भी लोग कार्य करते हैं उसके पीछे उसे फल की चिंता होती है। तो इस तरह का सोच पैदा करना बहुत मुश्किल चीज़ है कि हम बिना फल प्राप्त किए इस तरह का कोई कार्य कर सकें, ऐसा बहुत मुश्किल है। चलिए इस बात को यहाँ पर रहने देते हैं। अर्जुन आगे क्या कह रहा है, हे प्रभु, आपके इस उपदेश से मेरा मोह भंग हो गया और मुझे अपने कर्तव्य का ज्ञान हो गया। अब मैं आपकी आज्ञा का पालन करूंगा। अब अर्जुन पूरी तरह से निस्संदेह हो चुके हैं कि कर्तव्य का पालन करना, धर्म के राह पर रहते हुए कर्तव्य का पालन करना ही सर्वोपरि है। और वह तैयार हो जाता है युद्ध करने के लिए। उसका मोह भंग हो गया, मोह टूट जाता है, क्योंकि वो रिश्ते नाते जो हमें दिखाई देते हैं वो सिर्फ यहाँ पे दुनिया में हैं और सभी के अंदर आत्मा है और परमात्मा का वो अंश है। उसकी मृत्यु, उसका नाश कभी नहीं होता। ऐसा कहकर अर्जुन ने अपना गांडीव उठा लिया और जो बाण छोड़ा उससे युद्ध भूमि में घोर नाद छा गया, युद्ध के नगाड़े बज उठे। उसके बाद अर्जुन अपने धनुष को उठा लेता है और एक तीर छोड़ता है, एक बाण छोड़ता है युद्ध भूमि में, और गर्जना होने लगती है, कंपन होने लगता है, थर्राहट होने लगता है और युद्ध का शुरुआत हो जाता है। और यहाँ पे चैप्टर समाप्त हो गया है। और ये सबसे फर्स्ट में दिया रहता है शब्दार्थ, जो कि हिंदी इंग्लिश में दिया रहता है। इसको अगर आप पढ़ते हैं तो आपका हिंदी मजबूत होगा और इंग्लिश भी मजबूत होगा। बहुत इंपॉर्टेंट है शब्द को स्टोर करके रखना, और इन शब्दों को आप जितना यूज करते हैं आपको उतना ही याद रहेगा। ये क्वेश्चन नंबर टू इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है, और थ्री नंबर में चरित्र चित्रण करने के लिए कहा गया है। क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पे मैं आपको बतला दूँ, यहाँ पे मैं ही भर के दिखा देता हूँ। यहाँ पे दिया हुआ है, इस स्थान से तुम सभी देश को देख सकते हो, सभी वीरों को देख सकते हो। यहाँ पे इसका आंसर ये होगा, ये वीरों को देख सकते हो। क्या मुझे अपने गुरुजनों और संबंधियों का वध या हत्या, तो वध हो जाएगा, वध करना पड़ेगा, ये हो जाएगा। इसके आगे ग नंबर में यहाँ दिया हुआ है, धर्म युद्ध में किस प्रकार का देश करना अच्छा नहीं होता, तो मोह करना अच्छा नहीं होता, यह आंसर होगा मोह।
उसके बाद घर नंबर में आत्मा पुराना देश बदलकर नया धारण करती है। शरीर, आत्मा शरीर को बदलकर दूसरा शरीर धारण करती है। ये हो गया। मुझे अपने देश का ज्ञान हो चुका है, कर्तव्य का ज्ञान हो चुका है, ये कर्तव्य हो जाएगा इसका आंसर। ये कंप्लीट हो गया। उसके बाद तो यहाँ पे जिस तरह से सेंटेंस दिया हुआ है, मैं शस्त्र नहीं उठा सकूँगा, मुझसे शस्त्र नहीं उठाया जा सकेगा, तो इस तरह से आप स्वयं भी लिख सकते हैं, मैं युद्ध नहीं कर सकूँगा, मुझसे युद्ध नहीं किया जाएगा। इस तरह से इसे आप स्वयं बना सकते हैं। इसके बाद टू नंबर में उपसर्गों के योग से बनते हैं, तो यहाँ पे जो शब्द बनेंगे अज्ञान हो गया, अनपढ़ हो गया, और इस तरह के और भी शब्द बन सकते हैं। तो इसको मैं आपको आगे बनाकर दे दूंगा। इसमें यहाँ पे संक्षिप्त महाभारत शीर्षक पुस्तक पढ़ो, तो महाभारत के बारे में ऑलरेडी आप लोगों के क्लास में महाभारत का एक बुक चलता है, तो आप उसको पढ़कर महाभारत का ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए मैं आप लोगों को इसका क्वेश्चन का आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है Ch 8 का क्वेश्चन आंसर। इस पाठ में किस युद्ध का वर्णन है, यह युद्ध क्यों हुआ? इस पाठ में महाभारत के युद्ध का वर्णन है। यह युद्ध धर्म की रक्षा के लिए हुआ था। अर्जुन को इस युद्ध में लड़ने में संकोच क्यों हो रहा था? अर्जुन के विपक्ष में खड़े शत्रु उनके अपने सगे संबंधी एवं गुरुजन थे जिनका वध करना था, इसलिए वह इस युद्ध को लड़ने में संकोच कर रहा था। श्री कृष्ण ने अर्जुन को क्या बात समझाई? श्री कृष्ण ने अर्जुन को समझाया कि यह युद्ध तुम अपनी इच्छा से नहीं लड़ रहे हो, तुम्हें विवश किया गया है। इस प्रकार के धर्म युद्ध में मोह करना अच्छा नहीं होता। श्री कृष्ण ने वीरों का क्या धर्म बताया? श्री कृष्ण ने वीरों का धर्म बताया कि जो अधर्म पर चलते हैं उनका नाश करना वीरों का धर्म है। जो क्षत्रिय ऐसा नहीं करता वह कायर कहलाता है। श्री कृष्ण ने अर्जुन को कौरवों के दुर्व्यवहार की क्या-क्या बातें याद दिलाई? श्री कृष्ण ने अर्जुन को कौरवों के दुर्व्यवहार की कई बातें याद दिलाई, जिसमें शकुनी का छल, दुर्योधन का लाक्षागृह, द्रौपदी का अपमान और शांति संदेश के समय उनका स्वयं का अपमान भी शामिल था। आत्मा के बारे में श्री कृष्ण ने क्या बताया? श्री कृष्ण ने बताया कि मनुष्य की आत्मा अमर है। जिस प्रकार मनुष्य पुराने वस्त्र बदलकर नए वस्त्र धारण करता है, उसी प्रकार आत्मा भी एक शरीर त्याग कर दूसरा शरीर धारण करती है। अर्जुन संन्यास क्यों लेना चाहता था? अर्जुन युद्ध को रोकने के लिए संन्यास लेना चाहता था। श्री कृष्ण ने सच्चा सन्यासी किसे बताया? श्री कृष्ण ने बताया कि सच्चा सन्यासी वह है जो अपने कर्तव्य का सजग रहकर पालन करता है। वह अपने कर्म के लिए फल की इच्छा नहीं करता। इस पाठ से तुम्हें क्या शिक्षा मिलती है? इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि जीवन के धर्म युद्ध में मोह को त्याग कर अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए।
ये क्वेश्चन नंबर फोर है, ग्रामर का ये क्वेश्चन दिया हुआ है, जिसमें टू नंबर का क्वेश्चन दिया हुआ है, दो दो शब्द अपनी ओर से बनाकर लिखो। तो यह उपसर्ग दिया हुआ है, जो शुरू में यह लेटर रहता है उपसर्ग होता है, तो इससे संबंधित जुड़ा हुआ शब्द बनाना है। जैसे अ से एक शब्द वहाँ दिया हुआ है और दो शब्द लिखना है, तो अनपढ़ हो गया, अशिक्षा हो गया, कु से कुमाता, कुरूप, निर से निर्मल, निर्जल, स से सरस, सफल, इस तरह से ये कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर हमारे वीडियो से आप लोगों को मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और भी वीडियो हमारे चैनल में अदर सब्जेक्ट का भी आते रहता है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगली वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।